So hello students, how are you all? जय हिंद टू ऑल ऑफ you. जो भी स्टूडेंट NDA की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए ये छोटा सा एक वीडियो क्लिप होने वाला है तीन चार मिनट का। इसमें मैं आपसे कुछ बातें शेयर करने जा रहा हूँ। टेंथ ऑफ जो ये आने वाला अपना अप्रैल है, इसमें आपका एग्जामिनेशन होने वाला है NDA का, जो रिटन एग्जामिनेशन है 2022 का वन जो NDA होने वाला है। इसमें बहुत से स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर रहे हैं और आपने अभी तक बहुत अच्छी प्रिपरेशन भी की है और आप लोग एक्साइटेड भी ज़रूर होंगे अपने इस एग्जामिनेशन के लिए। उसके दौरान कुछ छोटी मोटी बातों का भी ध्यान रखें, क्योंकि अपने पास अब एक पंद्रह दिन, मतलब बहुत कम समय बचा हुआ है, एक महीने से तो काफ़ी कम समय बचा हुआ है। अब प्रिपरेशन को हमें शार्पन करने का वक्त आ चुका है, एक फिनिशिंग टच देने का टाइम आ चुका है कि कैसे करके हम अपनी जो भी हमने तैयारियां आज तक की है उन्हें एक फिनिशिंग टच हम लास्ट में दे सकें, वो करने का वक्त आ चुका है। तो इसीलिए सबसे पहले कुछ छोटी छोटी बातें मैं आपसे कहता हूँ। एक जो पहला काम आप करें, फटाफट से एक बार सिलेबस में गो थ्रू करें और देखें कि सिलेबस में आपका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है कि नहीं हो चुका, क्या हो गया क्या नहीं हुआ। एक proper strategy time table paper में बना लें, लिख लें उसमें कि इतने तारीख से पेपर एग्जामिनेशन होने से एटलीस्ट कम से कम पाँच दिन पहले तो आपने अपना सब कुछ वाइंड अप कर देना चाहिए। मतलब आपको बिल्कुल कूल हो जाना चाहिए, बिल्कुल रिलैक्स हो जाना चाहिए एग्जामिनेशन से पाँच दिन पहले। ऐसा नहीं कि यार एग्जामिनेशन बिल्कुल सर पे है और कल अगले दिन एग्जामिनेशन है और आप आज तक अपना सिलेबस ही कवर कर रहे हो और आज तक चीज़ों को करने में लगे हो, तो ऐसे में थोड़ा सा डिफिकल्टीज आ सकती हैं, वो प्रॉब्लम होगी, वो आपको एक मेंटल स्ट्रेस देगा जिससे आपका परफॉर्मेंस और प्रोडक्टिविटी एग्जामिनेशन के दौरान घट जाएगी। तो इन बातों से भी आपको बचना है, अभी से ध्यान रखें। थोड़ा सा जो अपने खाने पीने का जो हिसाब किताब है, जो अपना फूड है, वो हेल्दी फूड लेने की कोशिश करें। इस तरह का जंक फूड अभी अवॉइड करें। अगर आप बाई चांस लेते हैं, मुझे पता है आप लोग लेते नहीं, वैसे भी आप लोग बड़े ऑलरेडी हेल्थ कॉन्शियस हैं, लेकिन फिर भी अगर ऐसे टाइम पे हम ले रहे हैं और बाई चांस कुछ हेल्थ पर इसका एक अगर अपोजिट अगर असर पड़ता है अभी के टाइम पर, तो यह हमारे लिए नुकसानदेह होगा, क्योंकि आप काफ़ी टाइम से अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो और ऐसे टाइम पर अगर हम मान लिया किसी तरीके से बीमार या कुछ पड़ जाते हैं तो फिर वो अच्छा नहीं होगा हमारे लिए, क्योंकि हमारे एग्जाम को वो अफेक्ट करेगा। और साथ ही साथ मतलब थोड़ा सा क्योंकि मौसम में भी बदलाव सा हो रहा है तो इन चीज़ों को भी थोड़ा सा ध्यान रखें, क्योंकि गर्मी धीरे धीरे आ रही है। उससे क्या होता है कि एकदम से आप कहीं फ्रिज का पानी पीने लग जाएं या फिर एकदम एसी ऑन कर दें, बिल्कुल उसमें सो जाएं, ये सब बातें थोड़ा सा इन बातों का ध्यान रखना, छोटी छोटी बातें हैं लेकिन ये बातें थोड़ा ध्यान रखने लायक है, क्योंकि अभी आप जिस, क्योंकि क्या होता है ना, देखो बहुत से टॉपर्स का तो मैंने ऐसा भी सुना है, वो ऐसा भी कहते हैं अपने इंटरव्यू के दौरान जब उनका लिया जाता है बाद में कि प्रिपरेशन के दौरान, वो कहते हैं कि भाई हमने क्या किया कि हम जब अपनी प्रिपरेशन करते थे ना उस टाइम अपनी प्रिपरेशन के दौरान ही हम प्रिपरेशन को काफ़ी मतलब एक रिगरस वे में करते थे। मतलब हम जिस रूम में बैठ के पढ़ते थे वहाँ हम फ़ैन ही नहीं ऑन करते थे, गर्मी भी चल रही होती थी ऐसे करके, या बहुत लिमिटेड रिसोर्सेज रखते थे। ऐसा नहीं कि बहुत कंफर्टेबल होकर चीज़ों को पढ़ रहे हैं, बिल्कुल बेड में आराम से सो रखे हैं या पूरी सुविधाएं अपने पास रख के सो, ऐसा नहीं, बहुत ज़्यादा अपने आप को टफ सिचुएशन में रख के पढ़ते थे।
एक बारी में लग सकता है कि सही है कि नहीं है, लेकिन उनका इसके पीछे जो मोटिव था, जो मानना था, उनका मानना ये रहता है कि भाई हम जिस एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे या जिस सेंटर में हम जाएंगे, क्या पता वहाँ की सिचुएशन कैसी हो, वहाँ पर फ़ैन भी हो या नहीं हो। कहीं कहीं होता भी है ऐसा कि फ़ैन ही नहीं है आपका, कहीं फ़ैन तो है लेकिन वो चल ही नहीं रहा, वो ख़राब हो गया, उसी दिन ख़राब हो गया, ऐसी बहुत सी बातें होती है। तो वैसे तो ये बातें उन जो अथॉरिटीज़ एग्ज़ाम करा रही है उनकी ड्यूटी है कि वो उन चीज़ों को सही करें, ये सब बातें भी होती हैं। क्योंकि मुझे अपना याद आ गया कि एक बार मैं भी एक एग्ज़ाम देने गया था, अपने कॉलेज का एग्ज़ाम था, मैं जहाँ बैठा था बहुत गर्मियों का ही मौसम रह रहा था और उस समय भी ऐसा ही कुछ होता कि फ़ैन ऑफ हो गया था, मुझे तो चक्कर से आने वाले हो गए थे यार। तो मैंने फिर बोला उन्हें जो भी वहाँ पर अवेलेबल थे, ताकि मैं एक ऐसी जगह में बैठ जाऊँ जहाँ पे एटलीस्ट पंखा पुंखा चल रहा हो। तो मैं आपको यहीं से एक सुझाव ये भी देना चाहता हूँ, अभी बात निकल गई तब मैं कह देता हूँ, ऐसा आपके साथ भी कभी हो तो प्लीज़ तुरंत से बोल देना। ऐसा नहीं कि आप सहन करने में लगे हुए नहीं यार, नहीं, उससे एक तो पेपर के एग्जाम में गलत असर पड़ेगा, उल्टा आपकी हेल्थ पर गलत असर पड़ेगा। कुछ भी आपको इस दौरान लगता है, क्योंकि उनकी ड्यूटी होती है जिस एग्जामिनेशन हॉल में आप जहाँ गए होते हैं पूरी की पूरी फैसिलिटी मुहैया कराना, ये सब चीज़ें आप, आपका एक अधिकार भी है, तो इसका यूज़ भी करना। बाई चांस कभी आपको लग रहा है कि यार आपको पानी की प्यास लग गई बहुत तेज, मैं एक बात कह रहा हूँ, अभी बात आ गई इसलिए कह देता हूँ क्योंकि कहीं नहीं जाती अक्सर ये बातें, तो तुरंत बता देना भाई उन्हें कि मुझे पानी चाहिए यार, मेरे लिए ले आओ पानी, ऐसा करके कुछ ना कुछ एक पोलाइट रिक्वेस्ट आप कर सकते हैं, ठीक है ना। तो क्योंकि अभी ये बात निकली इसलिए मैं कह रहा हूँ। ऐसे ही कभी कभी क्या होता है कि जैसे अभी बात आ गई है तो इसलिए कह दे रहा हूँ यार, क्योंकि छोटी छोटी बात है ना, वरना आ नहीं पाती अलग से। जैसे कई बार क्या होता है कि एग्जामिनेशन में हम बैठे हुए हैं, अब एग्जामिनेशन में कोई आया, कोई उन्हें लगा कि उन्हें शक है, उन्होंने आपसे उठाकर आपसे पूछताछ करना स्टार्ट कर दिया कि आपके पास कुछ है तो नहीं, गैजेट वगैरह, ऐसी पूछताछ कर दी है। ऐसा आप पता है कि मुझे पता है कि आप ऑनेस्ट हैं, आपके पास ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन वो पहली बार देख रहे हैं, वो अगर शक कर रहे हैं तो उनकी भी ड्यूटी है, वैसे गलत नहीं है उसमें, लेकिन आप उन्हें पहली बारी में क्लियर कर सकते हैं कि सर मेरे पास या मैडम मेरे पास कुछ भी इस प्रकार की चीज़ें नहीं है मेरे पास, मैं मतलब बहुत ऑनेस्टली अपना पेपर वगैरह दे रहा हूँ, और इस दौरान जब आप ये सब काम कर रहे हैं मेरा थोड़ा सा टाइम जो हो रहा है वो निकल रहा है, और टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, मेरे टाइम पे इसका गलत असर पड़ेगा, तो आप या तो मेरा भी चेकिंग कर लो, मुझे एक्स्ट्रा टाइम आप बाद में दे देना, इसका एक्स्ट्रा उतना ही नहीं, अगर आप मेरे पाँच मिनट खर्च कर रहे हैं मुझे दस मिनट बाद में देना, ऐसे करके उनके सामने कंडीशन रख लें। तो ये ज़रूरी होता है क्योंकि उनके लिए ना, उनके लिए सारे बच्चे एक समान, मतलब उनके लिए सारे बच्चे मतलब कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं रखेगा, क्योंकि वो तो देते रहते हैं ड्यूटी, उनके सामने एग्जामिनेशन में आते रहते हैं बच्चे, जाते रहते हैं। लेकिन आप इंडिविजुअल के लिए, आप अपने आप के लिए एक बड़ी चीज़ हो, क्योंकि आपने अभी तक एग्जाम के लिए कितनी प्रिपरेशन करी है आप जानते हो, आपने कितनी प्रिपरेशन रात रात भर जग के करी है, और कोई आके आपके एक दो मिनट तीन चार मिनट ऐसे ही अगर खा ले तो फिर हमें बहुत गुस्सा सा आ जाना चाहिए। तो मैं कहना चाह रहा हूँ तो आप उन्हें पोलाइटली इस बात को बता सकते हो, तो फिर समझ भी जाते हैं कि यार हाँ ये हम गलत कर रहे हैं, तो वैसे करके। कई बार ऐसा भी होता है कि आप कहीं किसी एग्ज़ाम हॉल में बैठे हुए हैं, दो वहाँ पे टीचर जो चेक करने वाले हैं वहाँ पर एग्जामिंग की ड्यूटी लगी है, उन दोनों की आपस में गपशप शुरू हो गई और वो दोनों बातचीत में लग गए और आप वहाँ बैठे हुए आपको डिस्ट्रैक्शन हो रहा है। ये छोटी मोटी बातें हैं लेकिन बहुत बड़ी बातें भी मुझे लगती हैं।
तो आपने तुरंत फिर उन्हें वहाँ पर आप उन्हें एक बारी में आप उन्हें थोड़ा सा एक अल्टीमेटम दे सकते हैं, आप उन्हें थोड़ा सा टोक सकते हैं, रोक सकते हैं, उन्हें बोल सकते हैं कि मुझे डिस्टर्ब हो रहा है। और क्योंकि मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि ये सब घटनाएँ मेरे साथ हुई रहती हैं, मेरे साथ हुआ है, ऐसा बहुत बार हुआ है, तो मैंने भी बोला है। तो मैंने ये भी देखा है कि उस समय उनका रिस्पॉन्स बहुत सही रहता है, मतलब ऐसा कोई नहीं बोलेगा आपसे कि ना जी, आपसे कोई क्रॉस नहीं करेगा, वो तुरंत आपकी एक शब्द से ही समझ जाएंगे कि आप वो है, और वो तुरंत आपको सॉरी बोलकर निकल लेंगे वहाँ से इधर उधर। ऐसा हुआ है बहुत बार। तो ये चीज़ होती है। ऐसा नहीं कि यार आप अपने आप में फिर आपके मन में द्वंद्व चल रहा आपस में कि मैं बोलूँ नहीं बोलूँ, ये वो सो पता नहीं क्या क्या, और इस चक्कर में आप पेपर में कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे, उनकी बातें आ रही वो दिमाग में आ रही, ये सब चीज़ें आपको ये भी चीज़ें ध्यान रखनी है। ये तो बात हो गई जब एग्जामिनेशन के दौरान आप हॉल में बैठे हो। तो अभी के लिए जो मैं कह रहा हूँ, एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन जब आप कर रहे हैं उस दौरान अपना एक तो सिलेबस वगैरह सब कुछ कवर कर लें, आप धीरे धीरे अपने नोट्स को एक बार रिवाइज़ करना स्टार्ट कर लें जो आपने पहले बनाए होंगे आज से पहले दो तीन चार महीने से, उन नोट्स को रिवाइज़ करना स्टार्ट कर दें ताकि आप उनके साथ एक थोड़े से फ्लो में आ जाए उनके साथ। क्योंकि क्या होता है जब आपने तीन महीने चार महीने पहले चीज़ों को पढ़ा होगा उस समय आप उसके साथ कंटिन्यूएशन में थे तो चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाती थी क्योंकि आपने उसी समय पढ़ी हुई रहती थी, फ्रेश रहती थी। अब क्या है, एक टाइम गैप आ चुका है, इस टाइम गैप में जो भी रेलेवेंट चीज़ें होंगी वो आपके दिमाग में होंगी और जो इरेलीवेंट रही होंगी या जो आपने बहुत अच्छे से ग्रेस्प नहीं की होंगी वो आपके दिमाग से निकल गई होगी। तो इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि यार हाँ, मतलब आपको एक एनालाइज करने का आपको मौका मिल जाएगा। और उस दौरान स्ट्रेस में नहीं आना कि यार मैंने जो पढ़ा था और ये सब चीज़ें मैं भूल क्यों गया। ये ह्यूमन टेंडेंसी है और एक वरदान है हम लोगों को भूलना, भूलना बहुत बड़ा वरदान है। इसलिए आप इस वरदान को थोड़ा सा अपने को ब्लिसफुल मानकर आप देखना कि जो आपको आ रहा है बहुत पेशेंटली, जो नहीं आ रहा तो चिंता मत करो, वो है आप ही के अंदर है, थोड़ा सा उसके ऊपर थोड़ा सा एक ऐश टाइप की लग गई है, फूंक मारेंगे हट जाएगी, फिर से अंगारे बाहर आ जाएंगे। तो कहने का मतलब है कि आपको उस समय के लिए जो भी आपको टॉपिक मिला उसे एक बार बहुत पेशेंटली ये मानकर कि मैं भूला हूँ पक्का, कुछ ना कुछ मैं भूल ही गया हूँ, वो कोई चिंता की बात नहीं है, स्ट्रेस में नहीं जाना, बस मुझे एक बार दोबारा से रिकॉल करना है, टाइम सेट कर लो, एक घंटे दो घंटे, इतने टाइम में मुझे इतने को फिनिश करना है। तो इस तरह से आप अपने, जो भी आपने पढ़ा हुआ पुराना उसे रिवाइज कर सकते हैं। और कोशिश करें कि सारे सब्जेक्ट को थोड़ा इक्वल टाइम देने की कोशिश करें, किसी एक ही पर बहुत ज़्यादा टाइम ना लगा दें, और ऐसा ना हो कि कहीं आप किसी एक चैप्टर में मतलब अच्छा नहीं कर पाए। आप जानते हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट का क्राइटेरिया वगैरह ये सब चीज़ें होती है। और कोशिश करें, अब आप मॉक टेस्ट वगैरह लगा रहे होंगे तो उनमें अपने साथ रिस्ट वॉच या अपने साथ ये वॉचेस लेकर हो सके तो हो सके नहीं पक्का एक नॉर्मल वॉच रखने की कोशिश करना, कोई स्मार्ट वॉच या ऐसी जो इलेक्ट्रिक वॉच होगी इस तरह की डिजिटल वॉचेस अपने पास मत रखना, क्योंकि वो वहाँ पे अलाउड नहीं होती है और आपका उसी के साथ हिसाब किताब बना होगा तो फिर आप बाद में अनकंफर्टेबल होगे। इसलिए एक नॉर्मल जो ऑर्डिनरी वॉच होती है वो रखना रिस्ट वॉच, ताकि आप उसे ले जा भी सके। और बाकी आपके जो एग्ज़ाम हॉल होता है वहाँ पर भी वॉचेस वगैरह होती हैं, वहाँ पे भी टाइम का आपको अंदाज़ा लग जाता है, वो कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। लेकिन फिर भी एज आ एक सिंसियर स्टूडेंट आपको टाइम के साथ अलाइनमेंट करके अपने आप को एनालाइज बार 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 करते रहना चाहिए। और बाकी आप लोग बहुत समझदार हैं, बहुत अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हैं, ज़्यादा बोलने की मुझे कोई खास ज़रूरत भी नहीं है। और अगर आपको लगता है कि आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से हो चुकी है, हमारी क्लासेस का जो टाइमिंग है आपको दिख रहा होगा रेगुलर चलता है क्लासेस अभी भी, क्योंकि अभी भी हमारे पास सफिशिएंट टाइम है, इसमें हमारी प्रैक्टिस वगैरह हम कर रहे हैं अपने लेक्चर्स के दौरान।
मैं ये कहना चाह रहा था कि जो भी स्टूडेंट लगता है उनको कि उनकी प्रिपरेशन अच्छी हो चुकी है, अपने आप को एक एनालाइज करने का मौका आपको दिया जा रहा है अनअकैडमी के द्वारा। एक परीक्षण Unacademy NDA one twenty twenty two scholarship test हो रहा है जो कि ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ मार्च को है। इसमें आपका एक उसी तरह का एक समझ लीजिए कि जैसे आपका NDA का पेपर होगा उसी तरह का एक उसका मॉक है, मतलब एक तरह का आप समझ लीजिए। इसमें क्या होगा कि आपको अपने आप को सेल्फ एनालाइज करने का एक मौका मिलेगा और क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी तरह का कोई चार्जेस नहीं है, बस अनअकैडमी लर्निंग ऐप में जाकर आपको डायरेक्ट करना है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी इसका शेयर कर दूंगा ताकि आप लोग वहाँ तक डायरेक्ट लैंड कर सकें। और दूसरी बात, अगर बाई चांस पहली बार अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर रहे हो और कोई प्रॉब्लम हो रही है तो PRANAVPANDEY थर्टी फर्स्ट ये मेरा यूज़र नेम है, P R A N A V P A N D E Y three one S T, Telegram और इंस्टाग्राम में आप मेरे से वहाँ पर लिंक कर सकते हो, मेरे से पूछ सकते हैं कैसे करना है। अदरवाइज बहुत सिंपल फॉर्मेट है। अनअकैडमी लर्निंग ऐप को अपने मोबाइल में आप डाउनलोड कर लेंगे, उसके बाद जो लिंक मैं दूंगा उससे डायरेक्ट क्लिक करना और डायरेक्ट आप लैंड हो जाएंगे अनअकैडमी लर्निंग ऐप में उस जगह पर, और उस पर इनरोल नाउ पे क्लिक कर देना ताकि आप लोगों को एटलीस्ट टाइम से पहले थोड़ा सा नोटिफिकेशन आ जाए कि आपका टेस्ट स्टार्ट होने वाला है। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ मार्च को होगा, आप बिल्कुल ध्यान रखें, इसकी टाइमिंग वगैरह सब आपको उसमें पता चल जाएंगी। P R A N three one को एज अ अनलॉक कोड आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप पहली बार अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे जा रहे हो तब ये पूछेंगे, अदरवाइज नहीं पूछते। तो ये कुछ बातें आप इसको करना। इसमें अगर हम फर्स्ट प्राइज, अगर हमारा फर्स्ट रैंक हम अचीव करते हैं, अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होगी और काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगा कि आप NDA के एग्जामिनेशन में बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करने वाले हो। और दूसरी बात, आपको अनअकैडमी की तरफ से एक laptop as a reward, as a motivation दिया जाएगा। सेकंड रैंक से फिफ्थ रैंक तक जो आएंगे उन्हें एक स्मार्टफोन मिलेगा। उस स्मार्टफोन का मज़ा ही कुछ अपने आप में अलग होगा क्योंकि वो आपने जीता होगा अपनी मेहनत के दम पे। और ऐसे ही करके अमेजॉन वाउचर्स आपको मिलेंगे जो आ, मतलब आगे की जो रैंक्स आएंगी फिफ्थ से लेके आगे तक की रैंक। उसके बाद जो 250 तक रैंक्स होंगी उनमें अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन मिलेंगे आपको 25% से 100% डिस्काउंट के बीच में। और एक बहुत ज़बरदस्त बात है वो मैं बताना भूल गया था, वो भी बोल देता हूँ। अगर आ, जो चार स्टूडेंट ऐसे जिन्होंने कि इस एग्ज़ाम को दिया है, इसमें परफॉर्मेंस किया है, भले ही उनकी रैंक यहाँ कुछ भी आई हो, लेकिन अगर वो इस एग्ज़ाम को दिया हो उन्होंने और अब फ्यूचर में जाके, यानी कि अगले ये जो NDA के एग्ज़ाम में जाके NDA को क्रैक करते हैं, रिटर्न क्वालिफाई करते हैं, मेडिकल एसएसबी सब क्लियर करते हैं और प्रॉपरली NDA में सेलेक्ट हो जाते हैं, तो उनको अपनी ट्रेनिंग ईयर्स के दौरान, फोर ईयर्स के ट्रेनिंग ईयर्स के दौरान उन्हें फिफ्टी थाउजेंड पर एनम की एक स्कॉलरशिप अनअकैडमी की तरफ से दी जाएगी। ये बहुत अच्छी मुझे लगता है एक इनिशिएटिव है, आप लोगों को इसे करना चाहिए। तो कुल मिला के बात स्टूडेंट ये है कि सारी बातें आपके हक में हैं, सब कुछ आपके साथ है, कोई भी प्रॉब्लम हो रही है आप बताया करो। बस एक जो चीज़ आपको करनी होती है मेहनत, उसका कोई विकल्प नहीं होता, और मेहनत को जितने मज़े के साथ करेंगे उतना और अच्छे से हम चीज़ों को कवर कर पाएंगे और हम सभी के लिए बहुत बहुत बेहतर रह पाएगा। आपके पास जो भी अभी टाइम बचा हुआ उसको बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ करें। उम्मीद करता हूँ कि आपकी परफॉर्मेंस या जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छी चल रही होगी और आप उसे अब और अच्छा करोगे। एक जोश के साथ करें चीज़ों को प्लीज़ यार, ऐसे मतलब ऐसे हल्के फुल्के मन से मत करो, आप बहुत बड़ी चीज़ की तैयारी कर रहे हो आप। तो उस चीज़ के लिए जब आप एक, जब तक जोश नहीं होगा, एक कॉन्फिडेंस नहीं होगा, एक आत्मविश्वास, एक स्वाभिमान नहीं होगा आपके अंदर कि भाई मैं जो चीज़ कर रहा हूँ मजाक नहीं है यार, है ना। हर कोई पहले तो कोई हर कोई करता नहीं इसकी तैयारी, और जो कोई करता है तो हर कोई फिर उस तरह से तैयारी नहीं करता जिस तरह से आप कर रहे हैं। तो उस कॉन्फिडेंस को अपने साथ रखो और आप बहुत अच्छा करोगे, मुझे ऐसा पूरा आप पर भरोसा है। अभी के लिए स्टूडेंट्स इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। जैसे भी आपकी परफॉर्मेंस जो भी चल रही हो, कोई भी प्रॉब्लम नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और अदर नीडी स्टूडेंट के साथ इसे शेयर भी जरूर कर सकते हैं। चैनल को PRANavPandey को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि फ्यूचर में आपको इस तरह के नोटिफिकेशंस और इन्फॉर्मेशन और जो क्लासेस होती हैं वो मिलती रहे। एक छोटी सी बात मैं बोलना भूली आपको, अनअकैडमी में जो मेरी स्पेशल क्लासेस, जो फ्री क्लासेस है, उसमें आज से या कल से इंटीग्रेशन स्क्रैच से स्टार्ट किया जा रहा है। एक क्विकली रिवाइज भी आप लोगों का हो जाएगा और अपने आप को एनालाइज करने का मौका भी मिल जाएगा, तो आप उसमें आ सकते हैं। टाइमिंग है सेवन ओ क्लॉक शाम की। तो अभी के लिए स्टूडेंट्स इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, see you, take care, जय हिंद, गुड बाय।